Hello friends, welcome to your own YouTube channel AK Sir. आज हम देखते हैं Harappan civilization, that is Indus valley civilization का जो हमने पार्ट वन देखा था उसका आज पार्ट टू देखेंगे। आधे क्वेश्चंस उस दिन किए थे, हाफ आज करेंगे। ओके, तो यह ghatnachakra का सीरीज़ है, आगे लेकर चलते हैं। और उसके पहले आप लाइक शेयर सब्सक्राइब इसको ज़रूर करिए, share it to the needy aspirants more and more. चलिए, तो यहाँ पर largest site of the Harappan in India, देखो यहाँ पर हड़प्पा की बात किया है वो कि largest Harappan site in India कौन सा है, तो यहाँ पर Rakhigarhi largest Harappan site in India है। ओके, तो राखीगढ़ी कहाँ पर पड़ेगा, ये पड़ेगा हरियाणा में। वेरी मच इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूछते हैं। बिगेस्ट हड़प्पन साइट ये भी राखीगढ़ी है, रिपीटेड है। Indus valley civilization which was placed on the banks of the river they were, तो यहाँ पर आ, सिंधु, चेनाब, झेलम, गंगा, मतलब कौन से इसके ऊपर यहाँ पर वो स्थित है। देखो यहाँ पर सिंधु रिवर, ठीक है, that is Indus, और उसके बाद में यहाँ पर जो है वो चेनाब, झेलम नहीं है और गंगा नहीं है। तो यहाँ पर दिया भी है कि geographically Indus valley civilization was spread from Jhelum river to Hindon river. Okay, Jhelum to Hindon, a tributary of the Yamuna river, south Alamgirpur. तो आलमगीरपुर जो यूपी के अंदर पड़ेगा वो सबसे सदर्न इसका एक्सपांशन है indus valley civilization का। It consist of rivers like Chenab, Ravi, Sutlej और Jhelum, but Ganga river does not belong to this. तो यहाँ पर वन एंड टू ही हो जाएगा। ओके, वन टू थ्री यहाँ पर नहीं होगा। Indus valley civilization which was placed on the banks of the river, sorry यहाँ पर ये वन टू थ्री हो जाएगा, यहाँ पर ये वन टू और थ्री हो जाएगा। ओके, हाँ यहाँ पर गंगा नहीं है, थोड़ा कन्फ्यूजन हो गया। चलो, the people of Indus valley believed in, तो इसमें से कौन सा यहाँ पर अनडेसिफर्ड स्क्रिप्ट पहले देख लेते हैं कि ये स्टार मार्क वाला क्वेश्चन है। तो स्पिरिट और ब्रह्मा सैक्रिफिशियल सिस्टम, देखो sacrificial system ritual mother goddess में तो थे वो लोग। ओके, और यहाँ पर रिचुअल्स वगैरह यहाँ पर इतने एनहांस्ड नहीं थे। Undeciphered script of the Indus valley civilization has attracted speculations and hypothesis. The people of Indus valley civilization probably worshipped mother goddess Lord Shiva, they may perform yajna. जो यज्ञ होता है मतलब जो हवन कुंड वगैरह जो रहता है। Fire pit found in Rajasthan and Gujarat, burial rituals indicates belief in atma और spirit, evidence of human sacrifice also found in the Mohenjodaro. तो एक से ज़्यादा आंसर है उसको, तो उसको हम छोड़ देते हैं, ठीक है। यहाँ पर के लिए फ़िलहाल के लिए इतना देख लो कि evidence of the human sacrifice found in the Mohenjodaro, burial rituals यहाँ पर आत्मा और स्पिरिट भी है, ठीक है। यज्ञ फायर पिट जो है वो राजस्थान के अंदर फाउंड हुआ है, मदर गॉडेस की वर्शिप करते हैं, तो एक से ज़्यादा चीज़ यहाँ पर बताई गई है।
चलो, Indus valley people worshipped Shiva, Indra and Varun, Brahma और विष्णु। तो यहाँ पर शिवा का ज़्यादा अपने को एविडेंस मिलता है। Marshall identified the figure which he found during the excavation. तो उसकी जो सिमिलैरिटी काफ़ी हिंदू गॉड शिवा या तो रुद्र उसको कहते हैं, और पशुपति लॉर्ड ऑफ एनिमल्स, जिसको जो, अ, पशुपति महादेवा सील जो मिला है तो उसको हम लोग, अ, शिवा से रिलेट करते हैं। पशुपति सील के अंदर यहाँ पर थ्री फेस्ड मेल गॉड है, मतलब त्रिमूर्ति इसमें योगिक पोस्चर में बैठा हुआ है वो, और surrounded by a rhino, okay, rhino, buffalo on the right, elephant and a tiger on the left. तो ये बताया जाता है कि उस टाइम पर ये लॉर्ड शिवा और सिलेंड्रिकल स्टोन्स, मतलब जो शिवलिंग जो मानते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर वो पीपल जो है वहाँ पर वो ऐसे, अ, कुछ एविडेंसेस भी मिले हैं। तो पीपल जो थे वो उस टाइम पर लिंगम वगैरह की वर्शिप किया करते थे, जो सिंबल है यहाँ पर शिवा का। चलो, अ, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who was the director of the archaeological excavations that led to the discovery of Harappa and Mohenjo-daro? तो यहाँ पर कौन है? तो यहाँ पर सर जॉन मार्शल। इसके बारे में एक्सप्लेनेशन देख लो। Sir John Marshall was the DG, director general of the archaeological survey of India, 1902 से लेकर 1928 तक। He appointed R B Dayaram Sahni, okay, Larkana district of Sindh province, Montgomery, right side of the Ravi river. तो राखाल दास बनर्जी ने यहाँ पर किसके ऊपर इन शॉर्ट में बताना चाहता है कि हड़प्पा के ऊपर इसने एक्सकवेशन किया है, आर डी सयानी ने, ठीक है, साहनी ने। तो दयाराम साहनी यहाँ पर हड़प्पा से रिलेटेड है, और उसके बाद में राखाल दास बनर्जी किससे रिलेटेड है? मोहनजोदारो, बहुत इंपॉर्टेंट है। राखाल दास बनर्जी, मोहनजोदारो और दयाराम साहनी, ठीक है, यहाँ पर हड़प्पा से रिलेटेड है, ये ध्यान रखिएगा। Two Indians who were associated with the discovery of Indus valley civilization, यहाँ पे ऊपर का ही रिपीटेड आ गया, राखाल दास बनर्जी है और दयाराम साहनी है, ठीक है। चलो यहाँ पर देखेंगे दूसरा क्वेश्चन 48 नंबर, हड़प्पा। तो हड़प्पा यहाँ पर दयाराम साहनी है, ओके। हस्तिनापुर, हस्तिनापुर का कौन सा हो जाएगा? बीबी लाल, ओके। तक्षशिला का देखेंगे जॉन मार्शल। कौशाम्बी जो बचा हुआ है एन जी मजूमदार। तो इसको आपको यहाँ पर मैच करना है। हड़प्पा का यहाँ पर दयाराम साहनी हो गया, हस्तिनापुर का हो जाएगा आपका बीबी लाल। तो आपको 3 4 यहाँ पे मिल गया, तो 3 4 अगर मिल गया तो 2 1 यहाँ पे ऑटोमेटिकली मिल जाता है। तो कभी-कभी आपको 3 अगर होते हैं तो 1 हो जाता है ऑटोमेटिकली, कभी-कभी 1 भी मिलता है तो भी आंसर मिल जाता है, कभी 2, लेकिन अपने को पूरा होना चाहिए perfect. Which one of the following is not correctly matched? तो हड़प्पा दयाराम साहनी है, लोथल भी एस आर राव है, सुरकोतड़ा जे पी जोशी है, धोलवीरा बी के थापर, ओके। तो ये धोलवीरा यहाँ पर नहीं है, बल्कि धोलवीरा का आर एस बिष्ट है। देखो यहाँ पर दिया भी हुआ है एक्सप्लेनेशन में, it was excavated by R S Bisht. तो डी जो है वो करेक्टली मैच नहीं है, तो ये 3 जो है ये करेक्टली मैच है, तो इसको अच्छे तरीके से एकदम रट्टा मार लो।
और चौथा वाला नीचे से देख लेना। The first archaeologist to excavated Harappa but could not recognise its significance, ये कौन था? तो ये अलेक्जेंडर कनिंघम था। अभी अलेक्जेंडर कनिंघम यहाँ पर आर्कियोलॉजिकल सर्वे का, अ, यहाँ पर, अ, डायरेक्टर था। 1853 में इसने साइट विजिट किया और 1856 में तो कुछ स्मॉल एक्सकवेशंस यहाँ पर किए, उसको यहाँ पर कुछ चीज़ें मिली, लेकिन बाद में पता चलता है कि भाई ये छोटी मोटी प्लेस नहीं है। जब जॉन मार्शल ने इसको राखाल दास बनर्जी और दयाराम साहनी के साथ में एक्सकवेट किया तब वहाँ पर हड़प्पा का पता चलता है। Who among the following was not associated with the excavation of Harappa and Mohenjodaro? तो देखो यहाँ पर आर डी बैनर्जी तो है, ओके, के एन दीक्षित भी था, एम एस वर्ट्स भी था, वी ए स्मिथ नहीं था, ओके, वी ए स्मिथ नहीं था। तो दयाराम साहनी सर्वेड हड़प्पा यहाँ पर, और, अ, मोहनजोदारो जो है वो राखाल दास बनर्जी, ये तो नोन फैक्ट है, अपने को पता चल गया। वी ए स्मिथ यहाँ पर नहीं एसोसिएटेड है इससे, he was a rather a British Indologist and the art historian, okay, तो ये सिंपल था। From which one of the following places remains of wells have been found in houses belonging to the developed stage of the Indus Valley Civilization? तो remains of wealth and bathroom ये कहाँ से मिले? अप्रॉक्सीमेटली, सही बात है, बहुत सारे मेजर सिटीज़ से मिले, तो हड़प्पा, कालीबंगन, ये एक से ज़्यादा आंसर है। तो अपने को सिर्फ इतना याद रखना है कि बहुत सारी सिटीज़ से अपने को ये चीज़ें मिली हैं। तो कभी ऐसा आंसर पूछा तो एम सी क्यूज़ वगैरह के अंदर चार में से एक गलत करो जो स्टेटमेंट वाले होते हैं, तो इसमें फ़ायदा कर जाएगा। Mohenjodaro is situated in which of the following? तो ये कहाँ पर है? सिंध प्रोविंस में है, इतना ध्यान रखना, okay, Pakistan. What is the correct chronological order in which the following appeared in India? Gold coins, punch marked coins, iron plug, urban culture. देखो ये बहुत बेसिक है, बताता हूँ मैं। अर्बन कल्चर जो है वो हड़प्पा, तो हड़प्पा का फर्स्ट अर्बनाइजेशन ऐसे कहा जाता है। आयरन प्लग आया लेटर वैदिक में, ओके, उसके बाद में पंच मार्क्ड कॉइन्स आए। पंच मार्क्ड कॉइन्स आया जैसे गुप्ताज वगैरह, सॉरी जो एज ऑफ बुद्धा जो चलता है उस टाइम पर। गोल्ड कॉइन्स ग्रीक्स वगैरह ने यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया। तो 4 3 2 1 तुम्हारा आंसर हो जाएगा। बहुत बेसिक है, पूरा एक्सप्लेनेशन बता दिया मैंने। देखो Harappa civilization most ancient civilization, town planning के लिए बहुत फेमस थी और उसको ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन भी कहते हैं, यहाँ पर दिया हुआ है, ओके। तो पहला जो यहाँ पर वैदिक पीरियड अराउंड 1000 बीसी, तो यहाँ पर वैदिक लेटर वैदिक पीरियड के अंदर आयन अपने को मिलता है। First punch mark coins six century BC में, like during the age of Buddha, okay. Gold coins यहाँ पर इंडो ग्रीक ने, तो ये एकदम बेसिक क्वेश्चन था अगर आपने हिस्ट्री अच्छे से पढ़ रखी है तो। First metal used by the man, तो यहाँ पर क्या है? कॉपर, ओके। तो copper was the metal which was used by humans, though there in variation in the period around the globe as far as the copper is concern. एक टाइम पे सब एक तरीके की चीज़ नहीं हो सकती है। मेडिवलिज्म कहीं पर अलग टाइम पर आया तो कहीं पर अलग टाइम पर आया, मॉडर्निज्म भी ऐसे ही सेम है।
An ivory skill in Harappa context was found at, तो यहाँ पर क्या है, कहाँ पर मिला? ये लोथल में मिला। An ivory skill in the Harappan context was found at Lothal. Lothal is the place associated with the IVC currently in Gujarat. तो ये नोन फैक्ट है, मैं पहले ही बता चुका हूँ, लोथल गुजरात में। Which metal has so far not been discovered in the Harappan sites. तो देखो आयन नहीं मिला है। आयन क्यों नहीं मिला है? अभी हम लोगों ने ऊपर देखा कि वो लेटर वैदिक टाइम पे मिला है और बाकी अपने को तीनों चीज़ ऊपर मिल चुकी हैं, गोल्ड, कॉपर, सिल्वर। ओके, तो आयन जो है वो 1000 बीसी अप्रॉक्सीमेटली मानते हैं। 1500 से 1000 बीसी जो है ये जो है वैदिक पीरियड का आ, काल है, मतलब इसको एज बोलते हैं। और 1000 से लेकर 600 बीसी को हम लोग कहते हैं later Vedic period. Which one of the following sites is located in the valley of Ghaggar and its associated rivers. तो यहाँ पर ये बनावली है। ओके, तो बनावली जो है वो हरियाणा में पड़ता है, तो यह घग्गर हाकरा सिस्टम के ऊपर लाई करता है। ओके, आलमगीरपुर नहीं पड़ेगा, मोहनजोदारो नहीं पड़ेगा, लोथल भी नहीं पड़ेगा, लोथल भोगावा के ऊपर पड़ता है। चलो आगे देखेंगे फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन, मोहनजोदारो, हड़प्पा, रोपर, इसमें से करेक्ट चूज करना है। Kalibangan are the main sites of the IVC. People of Harappa developed the road, proper housing and drainage system. People of Harappa were unknown about the use of metals. तो ये तो सीधा सीधा रॉन्ग है, क्योंकि हड़प्पन्स को पता था कि भाई मेटल्स कैसे यूज़ करना है। ठीक है, आयन नहीं पता था, लेकिन मेटल्स के अंदर और भी बहुत सारे मेटल्स आते हैं, वो उनको पता था। अब ये सारे साइट्स तो ऑब्वियसली हड़प्पन साइट्स हैं, मतलब इंडस वैली के साइट्स हैं, तो ये तो आ ही जाएंगे। तो इनको रोड, प्रॉपर हाउसिंग और ड्रेनेज, इसमें भी अव्वल नंबर थे, तो वन और टू करेक्ट हो जाएगा। आंसर भी यही है, वन और टू। चलो यहाँ पर देखेंगे, Mohenjodaro and Harappa cities are dead now, they were discovered during excavation. तो यहाँ पर क्या है आंसर इसका? B, both A and R are true, मतलब ये असर्शन और रीजनिंग वाला है, तो ए और आर दोनों ट्रू है, but R is not the correct explanation of A. वो कैसे है, चलो यहाँ पर देखते हैं। मोहनजोदारो आज के पाकिस्तान में लरकाना डिस्ट्रिक्ट में पड़ेगा, सिंध प्रोविंस में, on the right side of Indus river. ये इंपॉर्टेंट है, मोहनजोदारो इंडस रिवर के ऊपर पड़ता है पाकिस्तान में और सिंध प्रोविंस में। हड़प्पा मॉन्टगोमेरी डिस्ट्रिक्ट में पड़ेगा पंजाब के। राखाल दास बनर्जी, दयाराम साहनी, इन दोनों ने काम किया यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर जो है दोनों के दोनों ने काम किया, और वो हो सकता है ऐसे कि आर डेड नाउ, ठीक है, चलो उस ज़माने के हिसाब से डेड हो, लेकिन अभी जो है ना R is not the correct explanation of A, they were discovered during excavations. तो ये प्रॉपरली यहाँ पर सही नहीं है, ठीक है। R is not the correct explanation of A. चलो, तो उसके पीछे बहुत सारे एक्सप्लेनेशन हो सकते हैं कि अगर ख़त्म हुआ वहाँ पर मोहनजोदारो और हड़प्पा, तो वहाँ पर, और ख़त्म नहीं होता, वहाँ पे एक के बाद एक कल्चर चलते रहती है। ओके, ये एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है। From where the evidence of rock cut architecture was found with the reference to Harappan civilization. तो रॉक कट आर्किटेक्चर कहाँ पर है? यहाँ पर धोलवीरा में पाया जाएगा। ओके, धोलवीरा इंडियन साइट है।
Dholavira second largest Harappan site पड़ेगा हमारे यहाँ पे राखी गरी के बाद में। और ये कहाँ पर है Dholavira? Rann of Kutch, that is Gujarat. R S Bisht यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसने यहाँ पर एक्सकवेशन किया धोलवीरा का। ओके, और यहाँ पर रॉक कट रिजर्वायर अपने को मिलता है धोलवीरा के अंदर। धोलवीरा कहाँ पर है? तो ये गुजरात में अभी देखा। Harappan city is divided into 3 parts, तो 3 पार्ट्स से बहुत बेसिक है धोलवीरा। धोलवीरा जो है वो हड़प्पन साइट है, कच्छ डिस्ट्रिक्ट के अंदर पड़ेगा गुजरात में। और यहाँ पर वो 3 पार्ट्स में है, एक फोर्ट है, एक सेंट्रल टाउन है और एक लोअर टाउन है। ओके, किला बना है, एक सेंट्रल टाउन है और लोअर टाउन में। लोअर टाउन में बेसिकली ऐसी आबादी रहती थी जो काम करने वाले जो मजदूर वगैरह होते थे। In which of the following site remnants of the 3 township, तो ये बेसिक है, अभी ऊपर देखा हम लोग ने Dholavira. Highly advanced water management system of Harappan times has been unearthed, तो इसका भी धोलवीरा आंसर आएगा। धोलवीरा के अंदर रॉक कट रिजर्वायर है, अभी ऊपर हम लोगों ने देखा है, तो इसकी कैपेसिटी अच्छी खासी थी वाटर स्टोरेज की। People of Dholavira were familiar with the advance water management system, तो अपने बिल्डिंग डैम्स वगैरह के अंदर वो लोग यहाँ पर पानी सेव करके रखा करते थे। Some which of the following sites has yielded evidence of a double burial. अब यहाँ पर देखो एक से ज़्यादा आंसर है, लेकिन हम लोग एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। ट्रिपल बरियल अपने को कहाँ से मिला? लोथल से। ये इंपॉर्टेंट है, उसको मार्क कर लेना, ठीक है। ट्रिपल बरियल कहाँ से है? लोथल से। और, uh, the city which was divided into 6 sections, each section was built on a wide platform of unripe bricks and each platform is separated by a road. The evidence of double burial has also been found from the Kalibangan. ठीक है, तो लोथल के अंदर टाउन प्लानिंग ज़बरदस्त है, वो एक ट्रेड सेंटर था, उसको 6 सेक्शंस में डिवाइड किया गया लोथल को, ये ध्यान रखना। ओके, और यहाँ पर कालीबंगन के अंदर डबल बरियल मिला है। If you follow the number of burials, option C will be the correct answer. If you follow the evidence, both the option C and D will be the correct answer. मतलब यहाँ पर डबल बरियल जो है लोथल सी और डी से मिला है, लेकिन ज़्यादा जो बरियल है, लाइक 3 जो बरियल्स है वो लोथल से मिला है, लेकिन अपने को डबल बरियल बोला है, तो एक से दो आंसर यहाँ पर हैं, तो उसका आंसर सही नहीं होगा। एक्सप्लेनेशन देख लेना चाहिए। Recently from excavations of Harappan site Sonauli what was found. अभी अभी ये न्यूज़ में भी था सोनावली, ठीक है, ये बरौद तहसील में पड़ेगा, बागपत डिस्ट्रिक्ट में, यूपी के अंदर। ओके, सोनावली 125 वहाँ पर कब्रें मिली हैं आईवीसी के टाइम की। These graves oriented in a north south direction, north south direction में है। अभी लेटेस्ट अगर करंट के हिसाब से मिला करके पूछेगा तो this fact will remain very much important, ठीक है। और some of the burials are found with the animal bones, gold, copper and bangles, यहाँ पे ऐसी चीज़ें मिली हैं। तो यहाँ पर क्या मिला? ह्यूमन बरियल्स, ये ध्यान रखना। For clothing cotton cultivation was first introduced in, तो कहाँ पर? India. Cotton was first cultivated in India for clothing. Rakhal Das Banerjee ने यहाँ पर मोहनजोदारो में जब एक्सकवेशन किया था तो वहाँ पर उसने, वहाँ पर उन्होंने जो है वो अर्लीस्ट एविडेंस मिलता है उनको कॉटन कल्टीवेशन का।
और इंडिया से, from India it reach to Greece where it was called as Hindon. ठीक है, ग्रीस के अंदर इसको कॉटन को हिंदौन कहते थे। कॉटन कल्टीवेशन हमारे यहाँ पे 3000 बीसी में स्टार्ट हुआ और यहाँ पर, अ, इजिप्ट के अंदर 2500 बीसी में स्टार्ट हुआ। तो सोचो हमारा सिविलाइजेशन कितना एडवांस था पहले। चलो, regarding the Indus valley civilization consider the following statements. It was predominantly a secular civilization and the religious element though present did not dominate the scene. Second, during this period cotton was used for manufacturing textiles in India. अब इसमें से क्या है करेक्ट देखना है। देखो सेक्युलर सिविलाइजेशन था, सही बात है, रिलीजियस एलिमेंट भी था, लेकिन उसने डोमिनेट नहीं किया। जैसे ब्राह्मण, क्षत्रियाज, वैश्य, शूद्र, इतना अपने को क्लियर इंडिकेशंस नहीं मिला है, तो पॉइंट वन करेक्ट हो जाएगा। कॉटन यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग टेक्सटाइल्स के लिए इंडिया में यूज़ किया गया था। ठीक है, तो यहाँ पर ये ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। 70 वाला देखेंगे, which of the following characterist, uh, characterizes और characterize the people of Indus civilization. They possessed great palace places and temples. They worshipped both male and female deities. They employed horse drawn chariots in warfare. अब देखो भाई, यहाँ पर एलिमिनेट कैसे करना है। घोड़े वगैरह जो थे वो तो वैदिक टाइम्स में आए थे, आर्यंस के टाइम पर। ग्रेट प्लेसेस एंड टेम्पल्स, यहाँ पे ये लोग वर्शिप करते थे, लेकिन टेम्पल्स का यहाँ पर अपने को एविडेंस नहीं है, तो दोनों यहाँ पर जो है ना ख़त्म हो जाएँगे ऑप्शंस। बचेगा क्या, 2, तो यहाँ पर only 2, B will be the answer. यहाँ पर दिया भी है नो टेम्पल और place of worship has been found after excavation from IVC till date. Okay, लोग पूछते थे फीमेल डीटीज, मेल डीटीज वगैरह को लोग पूछते थे। ठीक है, एनिमल्स वगैरह का भी यहाँ पर वर्शिप देखा गया है, प्लांट और ट्रीज का भी देखा गया है, लिंगा और योनि के सिंबल्स भी यहाँ पर मिले हैं। और हॉर्सेस वगैरह की मैं बात करूँ तो वो तो वैदिक टाइम पर ही हैं, जैसे एविडेंस अपने को मिलते हैं। One of the following sites from where the famous bull seal of Indus Valley Civilization was found. तो कहाँ पर ये बुल सील कहाँ से मिला अपने को? मोहनजोदारो से। और मोहनजोदारो को किसने यहाँ पर एक्सकवेट किया है? फिर से बता रहा हूँ, आर डी बैनर्जी, राखाल दास बैनर्जी। चलो, which one of the following animals is not depicted on the Harappan seal. देखो बुल है, एलिफेंट है, शिप है, हॉर्स नहीं है। हॉर्स क्यों नहीं है? हॉर्स जो है वो वैदिक आर्यंस के टाइम पर आया था, सिंपल एकदम। Remains of which animal have not been discovered in the Indus Valley Civilization. Horse यहाँ पर है कि नहीं है? Remains of which animal have not been discovered in the Indus Valley Civilization. देखो लायन का मिला है, sorry, have not been discovered in the Indus Valley Civilization, मतलब यहाँ पर डिस्कवर नहीं किया गया है। तो हॉर्स, एलिफेंट और ये cow. Among the given options the evidence of cow and elephant have been found and there is some dispute regarding horse.
तो डिस्प्यूट रिगार्डिंग हॉर्स अभी चल रहा है, ओके। और लेटेस्ट एक्सकवेशन ये कहता है कि यहाँ पर हॉर्सेस पाए गए हैं, लेकिन यहाँ पर जो बात हो रही थी वो सील्स की बात हो रही थी, ध्यान रखना ऊपर वाले क्वेश्चन में, तो मिक्सअप मत करना इसको। सील्स के अंदर हॉर्स वगैरह को डिपिक्ट नहीं किया गया है, और यहाँ पर हॉर्स, एलिफेंट और काउ यहाँ पे अपने को रिमेन्स मिले हैं, और यहाँ पर किसका रिमेन्स नहीं मिला अपने को, लायन का रिमेन्स अभी तक नहीं मिला है, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अभी भी जो है ना रिसर्चर्स चल रही हैं, कुछ लोग कहते हैं कि हॉर्सेस पहले से indus valley civilization में थे, और पिछले पास्ट जो रिसर्चर्स हैं, जो स्कॉलर्स थे, वो उनका ये मानना था कि नहीं थे। अभी डिस्प्यूटेड है, अभी क्लियर नहीं है। According to the report of IIT Kharagpur study group, continuous low rainfall for how many years was the cause of fall of the Indus Valley Civilization? तो यहाँ पर है अकॉर्डिंग टू खड़गपुर 900 साल। इतना ये क्वेश्चन नहीं पूछता, लेकिन देख लेना चाहिए। A horned deity engraved on a terracotta cake has been recovered from, कहाँ से मिला अपने को ये? कालीबंगन से मिला है, ठीक है। From Kali excavations at Kalibangan a series of fire altars on mud brick were discovered. Triangular terracotta cake भी यहाँ से मिला अपने को कालीबंगन से। हॉर्न डीटी भी यहाँ से अपने को मिला है। हाँ, कालीबंगन में कैसा है कि एक डीटी ऐसे बना हुआ है और उसके बाद में दूसरे साइड में animal goat being dragged by a rope. तो मतलब ये समझ में आ रहा है कि जो बकरी है तो उसको रस्सी से पकड़ के लेकर जाया जा रहा है घसीट के। तो एविडेंस ये समझ में आ रहा है कि एक सैक्रिफाइस वगैरह भी वहाँ पर आईवीसी के अंदर हुआ करता था, sacrificial tradition. Which of the following civilizations flourished on the bank of the river Nile? तो सीधी सी बात है, ये तो इजिप्शियन सिविलाइजेशन ही होगा, जिसको हम लोग कहते हैं मिस्र, ये नील नदी के ऊपर यहाँ पर। अच्छा, what is the correct north south sequence of the following civilization? इसका आंसर डी हो जाएगा। ये बेसिकली साउथ अमेरिका के बारे में, ठीक है, एज़टेक, माया, मुइस्का और इनका। तो जो एज़टेक सिविलाइजेशन था वो नॉर्दर्न मैक्सिको, मयान सिविलाइजेशन ये ग्वाटेमाला में पड़ेगा, म्योस्का जो है वो एंशिएंट कोलंबिया में, और इनका जो है वो यहाँ पर पेरू में। ओके, यहाँ पर ये चीज़ें। First ancient civilization to develop the art of writing, तो यहाँ पर आर्ट ऑफ राइटिंग जो है वो सुमेरियंस ने डेवलप किया। जो लोग थे सुमेरियंस के, first to develop the art of writing. Primary script जो है उनकी बहुत ही सिंपल और बहुत ही पुरानी थी। Cuneiform script of the Sumeria, ये इंपॉर्टेंट है, is generally known as one of the earliest system of the writing, cuneiform. ऐसे पूछता नहीं है, लेकिन as a student of history आपको याद रखना चाहिए ये सारी चीज़ें। चलो अगला पार्ट हम लोग देखेंगे Vedic age into the next lecture. जब तक के लिए टेक केयर और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Have a good day.